Welcome back to our channel simply studies with Chealsha. तो देखो बात करते हैं chandigarh pgt admit card की लिंक एक्टिव हो गया, कैसे डाउनलोड करेंगे मैं करके दिखाती हूँ। गूगल के ऊपर डायरेक्टली आपको सर्च करना है chandigarh pgt admit card, ठीक है। तो यहाँ पे आपको डायरेक्टली एक लिंक मिलेगा होम पेज का N L T C H D dot info नाम से। तो इस पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके सामने ये वेबसाइट ओपन होके आ जाएगी। वैसे यहाँ पे लिंक गिवन है, download admit card for part A, download admit card for part B and download admit card through application number. उसके अलावा यहाँ पे इन्होंने तीन पॉइंट्स मेंशन किए। क्या कहना चाह रहा है ये यहाँ पे कि part A and part B, यहाँ पे दो अलग अलग आपके पेपर है। पार्ट ए आपका कॉमन पेपर है एंड पार्ट बी आपका सब्जेक्ट से रिलेटेड है, है ना। तो दोनों के लिए आपको अलग अलग रोल नंबर्स गिवन है, दोनों का अलग अलग रोल नंबर आपको सेपरेटली यहाँ पे डाउनलोड करके लेके जाना है। अगर आपने एक से ज्यादा पोस्ट के लिए अप्लाई किया हुआ है तो पार्ट ए आपका क्या रहेगा, कॉमन रहेगा, उसका एक ही एडमिट कार्ड जनरेट होगा एंड पार्ट बी का अलग अलग एडमिट कार्ड यहाँ पे जनरेट हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे लिंक गिवन है, आप जैसे ही क्लिक करेंगे, जैसे मैं यहाँ पे लिंक पे क्लिक करती हूँ तो ये आपका पेज ओपन होके आ जाएगा। आप यहाँ पे अपना रोल नंबर टाइप करिए, डेट ऑफ बर्थ टाइप करिए और जनरेट एडमिट कार्ड करिए, ठीक है। इससे आप क्या कर सकते हो, डाउनलोड कर सकते हो। एंड क्योंकि मैंने ये फॉर्म फिल नहीं किया है और मेरे पास किसी स्टूडेंट का रोल नंबर भी नहीं है तो मैं आपको ये करके नहीं दिखा पाऊंगी, ठीक है। लेकिन अगर रिक्वेस्ट है, अगर कोई स्टूडेंट अपना रोल नंबर मुझे सेंड कर दे तो मैं उसकी जनरल गाइडलाइंस को चेक कर सकती हूँ एंड उसमें कोई भी ऐसी मेन इन्फॉर्मेशन है तो मैं आपके साथ उसको शेयर कर सकती हूँ, ठीक है। तो आप मुझे टेलीग्राम पे अगर डीएम कर सके तो ज़रूर करना, कोई भी स्टूडेंट अपना रोल नंबर, ठीक है। उसके बाद चलिए बात करते हैं कि आपकी जो रिवीजन की क्लास है वो आपको कल मिल गई है, आपने देख भी ली है। काफ़ी जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बनते हैं वो हमने उन रिवीजन क्लास में किए हैं। एक्चुअली में सारी आपके अभी तक जितने भी क्लासेस हुई है वो सारी क्लासेस में जितने मेन मेन पॉइंट्स थे वो आपके रिवीजन क्लास में हो गए हैं, ठीक है। नहीं देखी है तो देख लेना। अब क्योंकि आपका जो एग्जाम है वो दस तारीख को एंड कुछ स्टूडेंट्स का कमेंट आया था कि प्रैक्टिस सेट भी करवा दो, तो देखो एक तो दस तारीख को मेरी अर्ली मॉर्निंग की फ्लाइट है, मैं घर जा रही हूँ अपने महेंद्रगढ़, ठीक है, हरियाणा। तो आ, मुझे पैकिंग करनी है एंड नौ तारीख को मैं बताऊं तो जो नित्विक है मेरा बेटा, उसका एनुअल फंक्शन है तो उसके प्रिपरेशन चल रही है, तो इसीलिए थोड़ा सा शेड्यूल ज़्यादा बिजी चल रहा है। मेरे पास आज का टाइम है और कल मॉर्निंग का ही टाइम है, ठीक है। अगर मुझसे हो पाएगा तो मैं ज़रूर एक आपको प्रैक्टिस सेट अवेलेबल करवाऊंगी, लेकिन आ, उसमें ज़्यादा मैं नए क्वेश्चंस नहीं डाल पाऊंगी एंड ज़्यादा क्वेश्चंस भी नहीं हो पाएंगे, ठीक है, क्योंकि इतना टाइम नहीं है, आप समझ सकते हो। एंड जो प्रैक्टिस सेट है, मैं आपको एक लास्ट प्रैक्टिस सेट जो आप मुझसे मांग रहे हो वो मैंने नहीं सोचा था, प्लान नहीं किया था। मेरी माइंड में था कि मेरी जो लास्ट क्लास रहेगी वो आपकी क्विक रिवीजन क्लास ही रहेगी, उसके अलावा मैं एमसीक्यूज और नहीं करवाऊंगी। लेकिन अगर आप कह रहे हो कि एमसीक्यूज करवाऊं तो देखो नए क्वेश्चंस तो नहीं हो पाएंगे, लेकिन मेरे पास जितने भी क्वेश्चंस हैं मैं उनमें से सिलेक्टेड क्वेश्चंस आपको करवाने का ज़रूर ट्राई करूंगी। देखो ट्राई करूंगी, अगर टाइम नहीं मिल पाया तो मैं आ, आप समझ रहे हैं ना कि एक्चुअली में टाइम काफ़ी कम है, तो ठीक है, तब तक के लिए आप प्रैक्टिस कर लिए, अपनी रिवीजन की क्लास ले लीजिएगा एंड, uh, एमसीक्यूज वैसे अवेलेबल है तो आप वहाँ से अपनी प्रैक्टिस कर सकते हो। एग्जाम कैसा हुआ, कंप्यूटर के क्वेश्चंस कैसे आए, मुझे ज़रूर बताना, क्योंकि 10 तारीख को, uh, मैं फ्लाइट में रहूँगी तो थोड़ा सा ट्रैवलिंग कर रही होंगी, तो आपसे नहीं पूछ पाऊंगी, लेकिन आप मुझे टेलीग्राम पे ज़रूर बताइएगा कि आपका एग्जाम कैसा हुआ। एंड, uh, thank you, ठीक है।